हेलो दोस्तों, आज मैं आपको हरे बैगन के पकौड़े बनाना सिखा रही हूँ। ये देखिए, मैंने हरे बैगन के पकौड़े बनाए हैं। जी हाँ, बैगन का पकौड़ा बहुत टेस्टी लगता है हमारे घर में, सभी को बहुत पसंद है। ये देखिए, बेसन लिया है। बेसन को पहले, सबसे पहले बेसन लेकर उसे अच्छे से फेंट के साइड कर दीजिए। अब इसमें पड़ने वाली हरी मिर्चें ले लीजिए। ये देखिए, एक मीडियम साइज़ का प्याज बहुत छोटा छोटा यानी बहुत बारीक बारीक काट लीजिए। ये देखिए, ये मैंने थोड़ी स्पीड बढ़ाई है, आराम से ध्यान से करिएगा। ये है बैगन, जी हाँ, हरा बैगन है, बहुत कांटे हैं इसमें। इसके ऊपर के ताज को हम निकाल देंगे और सर्कुलर यानी कि बिल्कुल गोल गोल पतले पतले साइज़ में इनको कट कर लेंगे। इस तरीके से मैंने किया है। अब मैं बैगन को जो मैंने कट किए हैं उनको अलग निकाल के इसमें बेसिक मसाले, थोड़ी सी चुटकी भर हल्दी, नमक और लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर चुटकी चुटकी भर, ये सभी डाल के चारों ओर अलट पलट करके दोनों तरफ कोट कर लेंगे। सब जगह इसको लगा लेंगे। ये देखिए, बैगन के आ, आगे पीछे सब जगह मैंने लगा लिया है। अब देखते हैं बेसन की कंडीशन। बेसन में मैंने हरी मिर्च और कटा हुआ प्याज डाल दिया है, नमक ऐड कर दिया है और अजवाइन क्रश करके डाल दी है और खूब अच्छे से फेंटा है। अब तिल का ऑयल मैं यूज़ कर रही हूँ तलने के लिए। ये मैंने डाल दिया है तेल और तेल को खूब अच्छे से गर्म होने देंगे। ध्यान रखेंगे तेल को अच्छा खासा गर्म होने देना है। ये देखिए, अब मैंने जो बैगन में बेसिक मसाले कोट किए थे उनको बेसन के साथ डिप कर कर कढ़ाई में डाल रही हूँ। ये देखिए, बेसन को अगर आप पहले से फेंट के रखेंगे ना तो पकौड़े बहुत फूले फूले और बहुत अच्छे बनते हैं। ये देखिए कितने, और जब आप शुरू में फ्लेम तेज़ रखना है और बाद में मीडियम कर देना है। पकौड़े बन के रेडी हैं, निकाल लेती हूँ। ये देखिए कितने टेस्टी पकौड़े बैगन के निकल के आ रहे हैं। एक बैच सिक चुका है, दूसरा बैच सेक रही हूँ क्योंकि तेल मैंने लिमिटेड डाला है। अगर तेल मैं बहुत ज़्यादा डालती तो एक ही बार में ही कंप्लीट हो जाते। ये देखिए पकौड़े, फूले फूले पकौड़े, बैगन के पकौड़े बहुत यम्मी लगते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। आप एक बार ट्राई करिएगा, आपको भी बड़ा मज़ा आएगा इन्हें खा के। ये देखो पकौड़े बन के रेडी हैं। अब ये जो बेसन बच गया है ना, बस खाली बेसन बचा हुआ है, उसकी मैं सिंपल सिंपल पकौड़ियाँ बना के रेडी कर लेती हूँ। <clears throat> ये देखिए पकौड़े बन के रेडी हैं। ये बैगन के साइड के पकौड़े हैं और दूसरे सिंपल वाले। ये देखिए बहुत ही यम्मी लग रहे हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। खा के बताती हूँ। ओ my God.